Everyone, welcome to Achievers Academy. और आज के इस वीडियो में हम लोग question number 1, 2 एंड 3 करने वाले हैं PAGE 22 के। तो बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, वीडियो पूरा देखना, ध्यान से देखना। आपको एक बार वीडियो देखोगे आपको सारे आंसर्स अच्छे से क्लियर हो जाएंगे, क्या आंसर्स है और कैसे करना है। तो शुरू करते हैं वीडियो। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है आपका, why should curd and sour substances not be kept in brass and copper vessels. ठीक है, अब बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि हम अपने घरों में जब curd खाते हैं या, अ, sour substances लाइक, अ, अ, कुछ अच्छे इवन पिकल्स पड़ते हैं आपके यहाँ, पिकल्स को डालते होंगे आपके मदर वगैरह, और बहुत सारी सब्जियां ऐसी होती हैं जिनमें आप कुछ, अ, खटाई के रूप में कोई चीज़ें डालते हैं, कभी लेमन डालते हैं या कुछ और भी चीज़ें। तो ये जो curd है, curd में भी acid है, sour substances में भी क्या है, ये सब एसिडिक नहीं होते हैं नेचर में। ठीक है, तो ये सब सब्सटेंसेस एसिडिक हुए। और हम इसको copper वेसल में या brass में क्यों नहीं रखेंगे, क्योंकि ये क्या हो गया, ये metal हो गए। अब कुछ तो याद आ रहा होगा ना कि metal और acid का कुछ रिएक्शन है, ध्यान करो। ठीक है, कमेंट बॉक्स में करके बताओ यदि रिएक्शन अब तक याद आ चुकी है तो। तो क्या होगा, ये metal है और metal के साथ में acid रिएक्ट करता है, ये आपने पढ़ रखा है, और क्या बनाता है फिर, metal salt बन जाता है, और प्लस क्या बनता है यहाँ पर, Hydrogen बन जाती है gas. याद आ रही है ये रिएक्शन? तो अब आपने यदि कोई यहाँ acid, अ, एसिडिक नेचर का कोई भी सब्सटेंस, कोई भी फूड आइटम metal के कंटेनर में रखा है तो डेफिनेटली क्या बन जाएगा आपका, metal salt बन जाएगा। और ये क्या होगा आपका, हार्मफुल तो होगा ही होगा। क्योंकि क्यों हार्मफुल होगा, क्योंकि पॉइजनस हो जाएगा, टेस्ट भी ख़राब हो जाएगा इसका, लेकिन साथ ही ये हार्मफुल होगा, पॉइजनस होगा नेचर में। ठीक है, क्योंकि कुछ metal salts poisonous होते हैं नेचर में, तो ये बहुत ही, अ, नुकसानदेह है यदि आप ऐसा करते हो तो। इवन समटाइम्स आपने देखा होगा कि यदि आपकी मदर वगैरह पिकल्स डालती हैं, उन्होंने स्टील के किसी बड़े कंटेनर में उसको मिक्स किया है, तो वो इमीडिएटली उसको एक ग्लास कंटेनर में शिफ्ट कर देती हैं। क्यों? और नहीं करती है तो ऐसा करना चाहिए, क्योंकि ये नुकसानदेह हो जाएगा आपके लिए। ये इवन पिकल भी आप बाद में खाओगे, अचार बाद में खाओगे, तो ये नुकसान करेगा। तो हमेशा ध्यान रखो, curd और sour substances, curd and sour substances should not be kept. ध्यान देने वाली बात है कि इनको कभी नहीं रखना है, किसमें नहीं रखना है, किसी भी metal के बर्तन में, जैसे brass और copper vessels में स्पेशली। ठीक है, क्यों? क्योंकि curd और दूसरे जो sour, sour food stuffs हैं, because curd and other sour food stuffs contain acid, क्योंकि इनके अंदर क्या होता है, ACIDS होते हैं, और which can react with the metal, ये metal के साथ में रिएक्ट करेंगे vessel of the vessel to form poisonous metal compound. तो जो metal salt बना है वो क्या है, पॉइजनस है नेचर में, उससे food poisoning हो सकती है, इससे आपकी हेल्थ पर एडवर्स इफेक्ट पड़ सकता है। ठीक है ना, अफेक्ट आवर हेल्थ adversely. तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, और इसीलिए हम curd या sour substances को मेटल, मेटलिक वेसल्स में या brass और copper vessels में नहीं रखते हैं। तो आई होप समझ में आ गया होगा क्वेश्चन कैसे आंसर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which gas is usually liberated. हमें देखना है कौन सी गैस जनरली लिबरेट होती है when an acid react with a metal. अभी हमने पिछले क्वेश्चन में हालांकि ये देख लिया, फिर से देखते हैं इसको, ठीक है। इलस्ट्रेट विद एन एग्जाम्पल, इसको एक एग्जाम्पल के साथ आपको इलस्ट्रेट करना है। How will you test for the presence of this gas, और इस टेस्ट गैस की प्रेजेंस को आप कैसे कंफर्म करोगे, उसके लिए आपको एक टेस्ट भी देना है यहाँ पर, ठीक है। तो ये सारे आंसर हैं। तो सबसे पहला तो आंसर है आपका which gas is usually liberated. फिर से लिख लेते हैं रिएक्शन, हालांकि पिछले क्वेश्चन में है, आपको याद ही होगा। acid प्लस metal जब रिएक्ट करता है तो जो metal salt के साथ में गैस इवॉल्व हो रही है वो क्या होती है आपकी Hydrogen gas, ध्यान है ना, ठीक है। तो Hydrogen gas is liberated, कौन सी गैस लिबरेट हो रही है, तो आपका पहला आंसर आ गया, फर्स्ट आंसर आ गया कि Hydrogen gas is liberated when an acid react with metal. ये एक acid है और metal के साथ में इसने रिएक्शन किया है, ठीक है, क्लियर हुआ, गुड। नेक्स्ट आपसे पूछा जाता है कि आप एक एक्टिविटी को इलस्ट्रेट करके बताइए, एक एग्जाम्पल इलस्ट्रेट करिए। तो आप इस तरह से एक एक्टिविटी शो कर सकते हो। ये क्या है हमारा, ये हमारा आयरन स्टैंड है, ठीक है। क्या हुआ ये आयरन स्टैंड। इस आयरन स्टैंड से क्या फिक्स है, ये आपका टेस्ट ट्यूब है, ठीक है ना, टेस्ट ट्यूब है। टेस्ट ट्यूब में आपने क्या ले रखा है, ये जो पीसेस दिख रहे हैं आपको, ये पीसेस किस चीज़ के हैं आपके, zinc metal के, zinc पीसेस हैं, ठीक है। और जो सॉल्यूशन है ये, ये क्या है आपका डाइल्यूट HCl है सपोज। यहाँ तक क्लियर हुआ। तो हमने इस तरह से अपना अरेंजमेंट किया और यहाँ पर हमने एक ट्यूब ले रखी है, ट्यूब को हमने कॉर्क से फिट कर रखा है। कॉर्क से इसीलिए फिट किया है कि कोई गैस अंदर से, बाहर से अंदर नहीं आएगी, कोई अंदर से गैस बाहर नहीं जाएगी। तो अब ये जब रिएक्शन होगा, यहाँ पर जब zinc metal है वो डाइल्यूट HCl के साथ में रिएक्शन करेगा तो क्या बनाएगा, metal salt बनाएगा, जो कि zinc क्लोराइड बना ZnCl2, और प्लस क्या बनेगा आपका, Hydrogen gas इवॉल्व होगी, राइट। अब इसको आपको बैलेंस करना है रिएक्शन को। तो देखो यहाँ पर क्या है आपका, ये यहाँ पर zinc के साथ में zinc क्लोराइड बना है तो Cl2 है, तो यदि मैं यहाँ पर 2 लगा दूंगी तो zinc क्लोराइड आपका Z N, ZnCl2 confirm हो गया, ठीक है, सॉरी बैलेंस हो गया। अब यहाँ पर H2 भी बैलेंस है, Zn भी बैलेंस है, तो रिएक्शन तो मेरी बैलेंस हो गई यहाँ पर। तो अब ये समझ में आ गया आपको कि यहाँ पर बबल फॉर्मेशन किसके हो रहे हैं, यहाँ पर Hydrogen gas इवॉल्व हो रही है। अब ये Hydrogen gas इस डिलीवरी ट्यूब से यहाँ पर आ रही है अंदर, ठीक है। अब ये जब यहाँ पर अंदर आई तो यहाँ पर सोप सॉल्यूशन है, ये क्या है यहाँ पर सोप सॉल्यूशन है। अब सोप सॉल्यूशन में आप देख रहे हो ये जो सोप का जो बबल्स हैं इनके अंदर Hydrogen gas फिल है। तो जैसे ही हम ये आप लिख सकते हैं यहाँ पे बबल Bubbles with hydrogen gas, क्योंकि जो Hydrogen gas है वो बबल्स में फिल हो जा रही है यहाँ पर। और ये हम क्या लाए हैं, एक बर्निंग कैंडल लाए हैं, ये कैंडल है, बर्निंग कैंडल है। इसको जब आप लाओगे तो एक आप देखोगे ये इस तरह से बर्निंग होती है, जिसको हम कहते हैं बर्निंग विद पॉप साउंड, यानी कि एक आवाज़ के साथ में आप देखोगे बहुत तेज लाइटनिंग होगी यहाँ पर, ठीक है ना। ये अच्छे से, अच्छे से बर्न होगा, मीन्स तेज़ी से एक लाइट के साथ में जलेगा यहाँ पर। जैसे बबल इसको टच करेगा, जैसे गैस इसको टच करेगी कैंडल को की फ्लेम को, और पॉप साउंड की आवाज़ होगी। तो ये आपका इलस्ट्रेशन हो गया। एक बार फिर समझ लो कि टेस्ट ट्यूब में आपने zinc पीसेस लिए, hydrochloric acid लिया है, रिएक्शन होगी, Hydrogen gas इवॉल्व होगी, या Hydrogen gas इस डिलीवरी ट्यूब के थ्रू सोप सॉल्यूशन में आएगी। सोप सॉल्यूशन में बबल्स के अंदर फिल होकर जब बबल्स बाहर आ रहे हैं तो हम बर्निंग कैंडल लाएंगे, और जो बर्निंग कैंडल है वो कैसे होगी, वो पॉप साउंड के साथ में बर्न होगी ड्यू टू Hydrogen gas. किसकी वजह से? ड्यू टू Hydrogen gas. तो ये यहाँ पर एक्सपेरिमेंट हो गया। अब नेक्स्ट जो ये तो इलस्ट्रेशन हो गया आपका एग्जाम्पल का। अब कह रहे हैं how will you test for the presence of this gas. तो अब हम इस गैस को कैसे प्रेजेंस को देखो, पहली चीज़ तो हमने देखा बबल्स, दो चीज़ें हैं। फर्स्ट तो आपका रिकॉग्निशन होता है बबल्स फॉर्मेशन से, ठीक है। तो बबल्स फॉर्मेशन होगी मीन्स कौन सी गैस हो रही है आपकी, H2 gas. और फिर पॉप साउंड के साथ जब बर्न होता है, ठीक है ना, पॉप साउंड के साथ में, और आप लिख सकते हो बर्निंग विद पॉप साउंड, ठीक है ना। तो ये जो होगा ये भी आपका कंफर्मेशन हो जाता है कि Hydrogen gas है। तो आप लिख सकते हो यहाँ पर hydrogen gas is not soluble in water, ये वाटर में सॉल्युबल नहीं है, लेकिन जब इसको हमने सोप सॉल्यूशन में पास किया तो ये बबल्स के अंदर आ जाती है, it gets trapped into bubbles. ध्यान देने वाली बात है, मैंने अभी कहा था ना कि बबल्स में आपकी गैस है, ठीक है। तो burning a candle, sorry bring a burning candle near the soap bubble. अब आपने एक कैंडल को, जैसे कि हम इसमें लाए भी हैं, इसको यहाँ पर सोप बबल के पास में लाओगे, filled with the gas, the soap bubble burst, soap bubble burst करेगा और Hydrogen gas बर्न होगी विद द पॉप साउंड. तो यहाँ पर Hydrogen gas कैसे बर्न होगी, पॉप साउंड से। तो आई होप समझ में आ गया होगा आपको, आपको अच्छे से ये इलस्ट्रेशन और किस तरह से आप इसको पहचानोगे। यहाँ पर हमें सोप सॉल्यूशन ही लेना होता है क्योंकि वाटर में ये डिजॉल्व नहीं होगी गैस, ठीक है। हम वाटर से टेस्ट नहीं कर पाएंगे तो हम सोप सॉल्यूशन लेते हैं। यहाँ पर सोप सॉल्यूशन में जो बबल है उसमें Hydrogen gas ट्रैप हो जाएगी। फिर जब हम बर्निंग कैंडल को यहाँ पर बबल के पास लाएंगे तो ये बर्न होगी पॉप साउंड के साथ गैस। थर्ड क्वेश्चन, क्वेश्चन है metal compound A reacts with dilute hydrochloric acid. इन दोनों की रिएक्शन हो रही है, किस किस की रिएक्शन हो रही है? देखो मेटल कंपाउंड की रिएक्शन हो रही है, किसके साथ में रिएक्शन हो रही है? विद डाइल्यूट hydrochloric acid. और क्या प्रोड्यूस हो रहा है? प्रोड्यूस एफरवेसेंस, ठीक है ना। तो प्रोड्यूसेस एफरवेसेंस, अब ये एफरवेसेंस प्रोड्यूस कब होता है, ये ध्यान देने वाली बात है, आपको याद होगा ये। ये तभी प्रोड्यूस होता है जब कार्बन डाइऑक्साइड गैस का इवोल्यूशन होता है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड गैस यहाँ पर निकल रही है, ठीक है। The gas evolve extinguishes a burning candle. अब ये भी कार्बन डाइऑक्साइड की एक प्रॉपर्टी होती है और आप कह सकते हो उसका कंफर्मेटरी टेस्ट भी है कि आप यदि कार्बन डाइऑक्साइड का आपको शक हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड लग रही है आपको कि यस एफरवेसेंस हो रहे हैं। एफरवेसेंस क्या होता है? Bubbles formation with the sound, ठीक है। जैसे कि आप देखते हो, मैंने आपको शायद पहले भी एग्जाम्पल दिया है कि जैसे आप जब कोल्ड ड्रिंक वगैरह की बॉटल में कोई सॉल्ट लेमन डालते हो तो एकदम से उसमें बहुत सारा बबल्स विद साउंड प्रोड्यूस होते हैं, तो वो भी कारण है कार्बन डाइऑक्साइड के ही इवोल्यूशन का, ठीक है। तो वही चीज़ है आपकी effervescence. So write a balanced chemical equation for the reaction. अब हमें यहाँ पर एक बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन लिखनी है for the reaction if one of the compound formed is calcium chloride. यदि इसमें से जो हमारे प्रोडक्ट बने हैं उनमें से एक जो है वो कैल्शियम क्लोराइड है, तो हमें ये तो पता है कि मेटल कंपाउंड यदि कार्बोनेट होगा तभी कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है, याद आ रहा होगा आपको। चलो एक्टिविटी देख लेते हैं। ये एक्टिविटी में क्या है, हमने ये टेस्ट ट्यूब दिख रही है, इसमें कुछ यहाँ पर एक सॉल्ट है सपोज यहाँ पर, और ये है डाइल्यूट hydrochloric acid. इसको क्या के लिए हमने डाइल्यूट एच सी एल लिया है। ये क्या हमने कार्बोनेट सॉल्ट लिया है। अब हमने चूँकि कैल्शियम कार्बोनेट निकल रहा है, कहा कि एक प्रोडक्ट जो फॉर्म हो रहा है वो calcium chloride, sorry calcium chloride है, तो यहाँ पर मैंने क्या लिया, सपोज कैल्शियम कार्बोनेट लोगे आप, C A C O three, calcium carbonate का फॉर्मूला होता है सी ए सी ओ थ्री। अब ये दोनों की जब रिएक्शन हो, ये दोनों क्या हुआ, प्लस हो गए, दोनों की रिएक्शन होगी, रिएक्शन होगी तो यहाँ पर एक गैस का एवोल्यूशन होगा। ये गैस कौन सी होगी आपकी, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, ये गैस यहाँ से निकलेगी। अब ये गैस के फ्यूम्स जो है यहाँ से होते हुए कहाँ पर आ गए, इस टेस्ट ट्यूब में आ गए। इस टेस्ट ट्यूब में हमने क्या ले रखा है, लाइम वाटर ले रखा है, ठीक है। अब ये लाइम वाटर का कलर कैसा हो रहा है, मिल्की कलर हो जाता है। जब हम कार्बन डाइऑक्साइड इसमें से पास करेंगे तो लाइम वाटर का कलर मिल्की हो जाएगा, इट टर्न्स मिल्की, ठीक है ना, लाइम वाटर टर्न्स मिल्की जब कार्बन डाइऑक्साइड गैस इसमें एंटर करेगी। क्लियर हो गया होगा आई थिंक, बिल्कुल समझ में आ गया ना। फिर से एक बार देख लो, calcium chloride calcium carbonate reaction करेगा हाइड्रोक्लोर, क्योंकि हमने जो रिएक्शन बुक में देखी है वो सोडियम कार्बोनेट के साथ है, लेकिन जब हमें प्रोडक्ट एक दिया है कैल्शियम क्लोराइड तो ऑब्वियस सी बात है हम कैल्शियम कार्बोनेट लेंगे यहाँ पर। और hydrochloric acid ने रिएक्शन किया तो एसिड विद मेटल कार्बोनेट यदि आपको याद होगा तो हमारे पास तीन प्रोडक्ट बनते हैं, ठीक है। ये मैं यहाँ यहाँ पर बर्ड इक्वेशन लिख ले रही हूँ आपकी, मेटल कार्बोनेट, ठीक है। मेटल कार्बोनेट जब रिएक्ट करता है एसिड के साथ में तो याद रखना क्या क्या बनता है, मेटल सॉल्ट बनेगा, प्लस वाटर बनेगा और प्लस कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनेगी। ये तीन चीज़ें बनती हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड बता ही दिया, एफरवेसेंस है, एक्सटिंग्विशेस द बर्निंग कैंडल। दूसरा सॉल्ट भी बता दिया, कैल्शियम क्लोराइड। तीसरा वाटर बनेगा, ठीक है। अब हम इसकी रिएक्शन लिखेंगे। उससे पहले एक चीज़ ये भी समझ लो कि यहाँ पर तुमने लाइम वाटर में पास किया है, इट बिकम्स मिल्की, तो ये भी एक इसका कंफर्मेटरी टेस्ट है। अब सपोज मैंने यहाँ पर ये इस तरह से डिलीवरी, डिलीवरी ट्यूब के थ्रू ना दिखाया होता, सिंपली गैस यहाँ से निकलती हुई दिखाते हो, यहाँ पर हम एक बर्निंग कैंडल ले आते हैं या बर्निंग मैजेस्टिक ले आते हैं तो वो बुझ जाती है, ठीक है ना, क्योंकि carbon dioxide extinguishes a burning candle. तो ये भी प्रॉपर्टी है आपकी कार्बन डाइऑक्साइड की प्रॉपर्टी है, ध्यान रखना, ठीक है। अब रिएक्शन क्या लिखोगे यहाँ पर, आप रिएक्शन लिख दोगे calcium carbonate plus dilute acid है आपका एच सी एल, ठीक है ना, और गिव्स मेटल सॉल्ट। तो यहाँ पर क्या बनेगा metal salt, C A C L two plus water and plus carbon dioxide gas. अब इसको हम बैलेंस कर लेते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पर सी एल टू है, यहाँ पर सी एल वन है, तो यदि मैं यहाँ पर टू लिख दूंगी तो ठीक है, सी एल टू बैलेंस हो गया, एच टू भी बैलेंस हो गया ऑब्वियसली, ठीक है। ओ थ्री है तो O one and O two three complete हो गया, C A C A one on both the side, अब कार्बन भी वन है, ठीक हो गया, तो रिएक्शन हमारी बैलेंस हो गई। तो हमसे इतना ही पूछा गया है कि write a balance chemical equation if one of the compound formed is calcium chloride. तो हमने देख लिया, yes one compound is calcium chloride. ये क्या आपका, this is what calcium chloride, right. और एफरवेसेंस किसके थे, कार्बन डाइऑक्साइड गैस के, राइट। और यही एक्सटिंग्विश कर देती है आपकी कैंडल को। आंसर लिख सकते हो, as the end product is calcium chloride, the gas formed is carbon dioxide and metal compound A must be calcium carbonate. Therefore, the reaction between calcium carbonate and hydrochloric acid is, फिर आप यहाँ पर रिएक्शन लिख दो जो मैंने लिखी है आपको कि C A C O three plus two H C L gives C A C L two plus H two O and plus C O two. ये आपकी रिएक्शन हो गई। सो आई होप सारे क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे, तीनों questions. So thank you for watching the video.